फ्रेंड्स आजकल गूगल बार्ड और चैट जेपीटी की चर्चा तो हर तरब चल रही है तो आप सबी लोग या सोच रहे हूंगे कि यार आखिरकार ये सब क्या है तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि चैट JPT क्या है, गूगल बार्ड क्या है, दोनों कैसे काम करते हैं और इन दोनों में क्या अंतर है और क्या इनके ऐसे फायदे हैं जो आपकी बहुत ज़्यादा हैल्प कर सकते हैं तो ये सबी जानने के लिए मेरे साथ इस वीडियो के अंट तक बने रहें और यदि जब भी कोई डाउट बचता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं तो चलिए दोस्तों बिना कोई टाइम वेस्ट किया इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं सबसे पहले जानते हैं कि चैट जीपीटी क्या है तोस्तों सैम आल्टमैन ने ट्वीटर के मालिक ऐलोन मस्क के साथ मिलकर 2015 में इंडिपेंडेंट रिसर्च बोडी ओपन एई को बनाया था जिसका पार्ट है चैट जीपीटी इससे 30 नवंबर 2022 को लॉंच किया गया जीपीटी का अर्थ है जनरेटिव प्री ट्रेंड ट्रांसफोर्मर चैट जीपीटी एक तरीके का AI बेस्द आनि artificial intelligence बेस्द एक software है जैसे आप Google पर कोई चीज सर्च करते हो तो Google आपके सामने कई link वगरा प्रोवाइड करा देता है लेकिन जब आप चैट जीपीटी पर कोई चीज सर्च करते हो तो यह आपको उसे अच्छे से समझ कर उसका पूरा detailed analysis, easy explanation के साथ आपको प्रोवाइड कराता है कहने को तो चैट जीपीटी महज एक चैट बॉट है लेकिन इसका potency अलेक चैट बॉट और search इंजन से बहुत ज़ादा है इस चीज का अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हो कि जो काम आप Google पर सर्च करके कई-कई घंटों में नहीं कर पाते हो उसे यह मात्र कुछ मिंटों और सेकेंडों में कर देता है चैट.openai.com यह इसकी वेबसाइट है इसका यूज करना बहुत ही आसान है सबसे पहले आपको इसकी वेबसाइट या एप्लिकेशन पर जाना है वहाँ जाके आपको sign up वगेरा करना है उसके बाद आपको text का option मिलेगा तो आप वहाँ आपना question put up कर सकते हो और उस question को यह अच्छे से समझ कर उसका detail analysis आपको provide कराएगा दोस्तों chat GPT के आने से लोग यह सोचने लगे कि आप Google का क्या होगा क्या लोग Google का यूज करना बंद कर देंगे ऐसे कैई सवाल लोगों के मन में उठ रहे थे लेकिन Google कौन सा चुप बैठने वाला था जी हाँ दोस्तों Google ने भी chat GPT को टकर देने के लिए launch कर दिया है अपना AI chatbot जिसका नाम है Google Bard आईए इसके बारे में भी थोड़ी सी बात कर लेते हैं दोस्तों Google Bard भी एक AI-based chatbot है जो की chat GPT की तरह आपके सवालों का जवाब देता है जब भी आप Google पर अब कोई चीज सर्च करेंगे तो website के link ओपन होने से पहले Google Bard आपके सवालों का जवाब दे देगा लेकिन अब आप यह सोच रहे होंगे कि यह काम तो chat GPT भी कर लेता है तो फिर इन दोनों में क्या अंतर है तो मैं आपको बताता हूँ गूगल बाड चैट बोट गूगल के लामडा मोडल पर तैयार किया गया है चैट GPT आपको सिर्फ 2021 तक की जानकारी देता है और इसके पास limited information है लेकिन गूगल बाड आपके सवालों को अच्छे से समझ कर इंटरनेट से जानकारी जुटा के आपको real time में latest information प्रोवाइड कराता है तो दोस्तों कुल मिलाके गूगल बाड हम सभी के लिए चाहिए हम एक student हो influencer हो या content creator हो सभी के लिए बहुत जादा फायदेमंद है I hope इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी यदि आपको ये वीडियो knowledgeable लगी हो तो आप इसे अपने whatsapp groups में अ प्राइदा उठा सकें Thank you so much